ओम शांति। ब्राह्मण जीवन का अनमोल खजाना है खुशी। अगर हम इसे संजीवनी बूटी कहें तो भी अतिशयोक्ति नहीं होगी। भगवान कहते हैं खुशी प्राप्त करने का सही तरीका है अमृत वेले से लेकर रात तक दिन भर की दिनचर्या में याद की विधि से चलते चलो तो सिद्धि मिलेगी। सिद्धि का अर्थ है प्रत्यक्ष फल, और प्रत्यक्ष फल में अतीन्द्रिय सुख की प्राप्ति होती है। अतीन्द्रिय सुख अर्थात सारा दिन खुशी के झूले में झूलते रहें, सुख के झूले में झूलते रहें। संगम युग पर मिलता है प्रत्यक्ष फल और फिर मिलता है भविष्य फल। भगवान कहते हैं खुशी का मतलब ये नहीं है कि हम खुश हैं, लेकिन खुशी का मतलब है हम हर पल हर समय अर्थात सदा खुश हैं। सोचो, अगर ब्राह्मण खुश नहीं होंगे तो कौन खुश होगा? ब्राह्मण ही सर्वश्रेष्ठ है। ब्राह्मणों को परमात्मा पिता ने अखुट खुशी दी है। ब्राह्मण ही सृष्टि के आदि काल में हैं और उनकी ये खुशी पूरा कल्प चलती है। ब्राह्मण देवताओं से भी उत्तम है। इसलिए माया की या रावण की या इन दोनों से भी कोई सुपर पावर हो, वो भी ब्राह्मणों की खुशी को छीन नहीं सकती। कुछ भी हो जाए खुशी जा नहीं सकती। जैसे बादल आ जाते हैं तो कई बार कोई चीज़ ओझल हो जाती है, लेकिन ब्राह्मणों की खुशी के आगे कोई बादल नहीं आ सकता। ब्राह्मण जहाँ भी हैं, जिस स्थिति में भी हैं, हमेशा खुश हैं। दुनिया में अगर कोई व्यक्ति बहुत खुश होता है तो उससे पूछते हैं कि आपको क्या मिला। अगर कोई आपसे पूछे कि आपको क्या मिला जो आप इतने खुश हैं, तो क्या कहेंगे?
इसके जवाब में हम यही कहेंगे कि हम लौकिक से अलौकिक हो गए, हमारे जीवन में अलौकिकता आ गई। तो भगवान कहते हैं अलौकिकता की चमक आपके चेहरे पे दिखाई देनी चाहिए। आपके मस्तक में खुशी का सूर्य सदा ही चमकता रहे। आप खुश नसीब हैं, आपके हर कर्म में खुश नसीबी झलके। कई कहते हैं कि हम अंदर से तो खुश रहते हैं, लेकिन बाहर हमारी खुशी प्रकट नहीं होती है। भगवान कहते हैं ऐसा नहीं है, जो कुछ अंदर होता है वो बाहर प्रकट अवश्य होता है। कई बार माया आती है, परिस्थिति आती है। भगवान कहते हैं खुशी आपकी अपनी चीज है, अपनी दौलत है। खुशी का कुंड आपके भीतर है। खुशी आपका स्वभाव है, आपका मूल धर्म है। खुशी भगवान का वरदान है। तो जो अपनी चीज होती है वो सदा अपने साथ रहती है। माया तो बाहर से आती है, परिस्थिति तो दूसरे के द्वारा लाई जाती है। तो जो बाहर की चीज आती है वो आती और जाती रहती है, अपनी चीज सदा अपने साथ रहती है। अपनी चीज को कभी छोड़ा नहीं जा सकता। खुशी अपनी प्रॉपर्टी है, कोई अपनी प्रॉपर्टी को कभी छोड़ता है क्या? इसलिए भगवान कहते हैं कि भले ही शरीर चला जाए लेकिन खुशी नहीं जाए। अगर शरीर जाएगा तो अच्छा मिलेगा, पुराना जाएगा तो नया मिलेगा, लेकिन खुशी इस जन्म में भी और आगे भी सदा साथ साथ है। आज की दुनिया में चारों ओर हलचल है, अशांति है, परेशानी है, दुख दर्द है। ऐसे में आप ब्राह्मण हमेशा खुश रहते हैं ना? भगवान कहते हैं आप हमेशा खुशी में नाचते रहते हैं ना? ये पाँव से नाचने की बात नहीं है, लेकिन मन हमेशा खुशी में नाचता रहे। आप सर्वशक्तिवान अगर खुश नहीं रहेंगे तो और कौन खुश रहेगा? और अगर कभी कोई बात ऊपर नीचे हो भी जाए तो अपने आप से एक सवाल पूछो। भगवान कहते हैं अपने से पूछो कि मेरा साथी कौन?
पांडवों के जीवन में कितनी तकलीफें आई, वनवास झेला, अन्याय झेला, अपमान झेला, जीवन भर बहुत मेहनत की, लेकिन वो हमेशा खुश थे। क्यों खुश थे? क्योंकि उनका साथी भगवान था। तो आपका साथी कौन है? आपका साथी भगवान है, हर समय साथ है, किसी समय भी अलग नहीं हो सकता। और जिधर भगवान है विजय उधर ही है। इसलिए हर सुबह अपने मस्तक में विजय का तिलक लगाओ और ये निश्चय बार बार दोहराओ कि विजय मेरा जन्म सिद्ध अधिकार है। विजय मुझे छोड़कर दाएं बाएं जा नहीं सकती, मैं विजयी हूँ। इतना निश्चय क्यों है? क्योंकि आप त्रिकालदर्शी हैं, आप जानते हैं जो कल्प पहले हुआ था वही रिपीट हो रहा है, नथिंग न्यू। बनी बनाई बन रही, अब कुछ बननी नहीं, चिंता ताकि कीजिए जो अनहोनी होई। कल्प पहले भी विजय मिली थी, अब भी विजय निश्चित है। इसलिए आप सदा निश्चिंत हैं, विजय का निश्चय पक्का है। कई बार कई बच्चे कहते हैं, पता नहीं आज मेरी खुशी कहाँ गई, पता नहीं आज खुशी कम क्यों हो गई। भगवान कहते हैं खुशी का स्टॉक खत्म हो गया। जैसे हम आई वेल के लिए धन का स्टॉक रखते हैं, अचानक धन की जरूरत पड़े तो उस स्टॉक का प्रयोग करते हैं। कोई बीमारी आ जाए और कोई कारण हो जाए तो जमा धन काम आता है। धन तो स्थूल दौलत है, लेकिन खुशी सूक्ष्म दौलत है। हमारे पास खुशी का स्टॉक भी भरपूर रहना चाहिए। इस जीवन में वो खुशी का स्टॉक हमेशा बढ़ते रहना चाहिए, क्योंकि जिसके पास जितना अधिक खुशी का स्टॉक होगा उसके सामने कितनी भी परिस्थिति आ जाए लेकिन वो कभी हिलेगा नहीं। परिस्थितियों का काम है आना और आपका काम है अपनी खुशी के स्टॉक को बढ़ाते जाना।
आजकल विज्ञान का जमाना है और विज्ञान क्या करता है, बेकार चीज को भी अच्छी बना लेता है, कुरूप चीज को भी सुंदर बना लेता है, रद्दी माल को भी बहुत बढ़िया कीमती अमूल्य चीज में बदल देता है। तो जो खुश नसीब आत्माएं हैं वो भी साइलेंस की शक्ति से अगर किसी ने खराब बोल दिया तो उसको अच्छा बना लेती हैं। अगर संबंधों में कोई खराबी है तो उसको भी सुधार लेती हैं। अगर वायुमंडल नेगेटिव है तो अपनी खुश नसीबी से उसको भी पॉजिटिव बना लेती हैं। जैसे आपकी रचना अगरबत्ती है, भगवान कहते हैं अगरबत्ती आपकी रचना है, तो अगरबत्ती क्या करती है, कितनी भी बदबू हो, कितना बड़ा कूड़े का ढेर हो, लेकिन एक छोटी सी अगरबत्ती उसको खुशबू में बदल देती है। इसलिए कैसा भी वायुमंडल हो उसके प्रभाव में नहीं आना, अपने खुशी के तेज को हमेशा बनाए रखना। कई बच्चे पूछते हैं, बाबा अगर कोई बुरा है तो क्या हम ये ना समझें कि ये बुरा है? बाबा कहते हैं बुरे को बुरा समझना ये तो ठीक है, लेकिन उसको चित्त पे नहीं रखना, उसको अंदर में समाना नहीं। जैसे मान लीजिए हमको ये पता है कि इस रास्ते में गंदगी पड़ी है तो हम क्या करते हैं, उसे बच के चलते, लेकिन उस गंदगी को धारण तो नहीं करते, समाते तो नहीं है। ऐसे ही अगर किसी बुरी बात की जानकारी मिली है, ठीक है, लेकिन उस बात को चित्त पे नहीं रखना, बल्कि उस बुरी को अच्छी बनाने के पुरुषार्थ में लग जाना, अपनी शुभ भावनाओं के बल से उसको भी पॉजिटिव बना लेना, अच्छा बना लेना, ये खुश नसीब आत्मा की निशानी है। फिर भगवान कहते हैं आप पद्मा पदम भाग्यवान हैं। आपके पास कौन से पदम हैं? परमात्मा पिता ने हम बच्चों को तीन खजाने दिए हैं। ये खजाने सतयुग के हीरे मोती जवाहरात माणिक से भी अमूल्य हैं। ये तीन खजाने कौन से हैं? पहला खजाना है ज्ञान का, दूसरा है गुणों का और तीसरा है शक्तियों का। भगवान कहते हैं इन खजानों को बार बार इमर्ज करो, बार बार देखो, क्योंकि कई बार ऐसा होता है कि खजाने तो होते हैं लेकिन हम उनको देखना, उनको यूज करना, उनका फायदा उठाना भूल जाते हैं, तो फिर वो खुशी नहीं रहती। जैसे मान लीजिए कोई अमीर व्यक्ति है, उसके पास बहुत दौलत है, लेकिन वो लॉकर में है, किसी कमरे में बंद है, तो बंद वस्तु बंदी पड़ी रह जाती है और उस अमीर को खुशी नहीं रहती कि मैं इतने बड़े खजाने का मालिक हूँ। लेकिन अगर वो ताला खोल के रोज अपने खजाने को देखे और फिर आनंदित हो, तब वो धन उसको आनंद देगा, खुशी देगा। इसी प्रकार से आप बच्चे भी अपने इन तीनों खजानों को प्रतिदिन इमर्ज करो, ज्ञान की बातों को बुद्धि के पटल पे इमर्ज करो और दूसरा दान करो, क्योंकि जब हम ज्ञान का दान करते हैं और सामने वाले की दुआएं मिलती हैं तो हमारी खुशी बढ़ती है। ज्ञान का दान हम वाचा के द्वारा करते हैं, गुणों का दान हम कर्मों के द्वारा करते हैं और शक्तियों का दान हम मनसा के शुभ और शक्तिशाली वाइब्रेशन के द्वारा करते हैं। तो खुशी प्राप्त करने का तरीका है, खजानों को इमर्ज रखो और खजानों को दान करो तो वो बढ़ते रहेंगे और उनके साथ-साथ खुशी भी बढ़ती रहेगी। भगवान कहते हैं आप दाता के बच्चे दाता हैं, आपके पास खुशी का अखुट खजाना है। संसार के लोग खुशी के भिखारी हैं। अल्पकाल की खुशी सांसारिक साधनों में ढूंढते तो हैं, लेकिन वो खुशी आसमान की बिजली की तरह एक बार चमक करके फिर गायब हो जाती है, फिर घोर अंधकार छा जाता है। ऐसे में आप बच्चे जो स्थायी खुशी के मालिक हैं, अपनी खुशी का दान करो, दाता बनकर दान करो, देने में कंजूसी नहीं करो, कोई मांगे ना मांगे लेकिन खुशी लौटाते रहो, क्योंकि आपका खजाना भरपूर है और जितना देते जाएंगे, बांटते जाएंगे, उतना ये खुशी और अधिक भरपूर होती जाएगी। खुशी की खुराक खुद भी खाते रहो, दूसरों को भी खिलाते रहो, तो खुद भी तंदुरुस्त रहेंगे और दूसरे भी तंदुरुस्त रहेंगे। ओम शांति।